हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का M S S S C notes में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके साथ जितने भी इंपॉर्टेंट सिद्धांत हैं, जी हाँ, अधिगम से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट सिद्धांत हैं, उनके प्रवर्तक, उनके प्रयोग एवं उनसे जो विशेषताएं हैं या उनकी जो विशेषताओं से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप सब तक नोटिफिकेशन आ गई हो, जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इसमें एक एक पॉइंट जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं उनको सिलेक्ट करके लिया गया है और आप लोग अगर इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते हैं तो आपका बहुत सारा डाउट आज क्लियर होने वाला है। और मैं आपको बता दूं, मैं आपको बेसिक से तैयारी कराऊंगा, जितनी भी बेसिक चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जा रही है बेसिक से लेकर स्टार्ट करूंगा और सारे डाउट्स क्लियर करते स्टार्ट करूंगा, ठीक है। तो आशा कर रहे हैं आप सब तक नोटिफिकेशन आ गई हो तो जल्दी से सभी लोग ज्वाइन कर लीजिए और वीडियो को जल्दी से लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए आज हम बात करेंगे, आज का हमारा टॉपिक क्या है, अधिगम के सिद्धांत, ठीक है, प्रवर्तक, उनके प्रयोग एवं विशेषताएं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये सेशन पसंद आएगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। पहले तो हम ये बात करते हैं कि देखिए, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है जो सिद्धांत आता है, तो सिद्धांत क्या होते हैं, उसके कई सारे नाम होते हैं, एक ही सिद्धांत को कई और नाम से भी जाना जाता है। साथ ही ये पूछा जाता है इनके प्रवर्तक कौन है या उस सिद्धांत की क्या विशेषता है, उस सिद्धांत में ऐसा है क्या। तो ये सारे चीज हम यहाँ पे आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात करते हैं हम प्रयत्न एवं भूल, यानी कि जो थॉर्नडाइक का जो सबसे इंपॉर्टेंट सिद्धांत है, प्रयास, तत्परता एंड प्रभाव, ये जो है तीन मुख्य नियम है जो कि सबसे ज्यादा पूछा जाता है। अब इसी को आपसे घुमा के भी पूछ सकता है, घुमा के कैसे पूछ सकता है, चलिए देखते हैं। बारी बारी से पहले हम सबके बारे में इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि ये क्या है, इसके बारे में आपको जानना जरूरी है। जैसे कि हम बात करते हैं कि प्रयत्न एवं भूल, प्रयत्न एवं भूल अधिगम जो है ये किसका है आपका, जी हाँ, थॉर्नडाइक का, एडवर्ड एल थॉर्नडाइक, जो कि आपके अमेरिका के मनोवैज्ञानिक हैं और इनका जो सिद्धांत है इसे उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत के भी नाम से भी जाना जाता है और अधिगम, अधिगम का बंद सिद्धांत इस नाम से भी जाना जाता है और एस आर थ्योरी के जनक। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन ये होता है, बहुत लोग कहते हैं सर एस आर और एस ओ आर ये दोनों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है। तो पहले चीज तो ये जान लीजिए, जो एस आर होता है, एस आर थ्योरी के जन्मदाता आपके हैं थॉर्नडाइक, लेकिन जो एस ओ आर है, एस ओ आर के जो जनक है वो आपके कौन है, वुडवर्थ। तो ये दोनों कंफ्यूजन हमेशा दूर रखिएगा क्योंकि ये बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। एस ओ आर पूछेगा तो आप लोग वुडवर्थ लगाएंगे, एस आर पूछेगा तो आप लोग क्या लगाएंगे, थॉर्नडाइक। तो यही चीज है, एस आर थ्योरी के कौन है, थॉर्नडाइक है। आवृत्ति का सिद्धांत किसने दिया है, थार्नडाइक। यानी कुल मिला के इनके सिद्धांत को किस किस नाम से पूछा जाता है, जरूरी नहीं कि आपसे यही पूछा जाएगा कि प्रयत्न का सिद्धांत किसका है, आपसे ये पूछ सकता है उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत किसका है, ठीक है, आवृत्ति का सिद्धांत किसका है, एसआर थ्योरी के जनक कौन है, ठीक है, अधिगम का बंध सिद्धांत किसका है। साथ ही मैं एक चीज और ऐड कर दे रहा हूं जिसमें नहीं है, संबंधवाद के जनक, संबंधवाद के जनक कौन है आपके, थार्नडाइक है। ये सारी चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलिए अब थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में जान लेते हैं। डिटेल में क्या है, देखिए डिटेल में पहले तो आप लोग ये जानते ही होंगे कि आपके अमेरिका के मनोवैज्ञानिक हैं, इन्होंने पांच गौण नियम भी दिए हैं, बिल्ली पर प्रयोग किया है, और साथ ही इनसे सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है, इनके जो मुख्य नियम है, मुख्य नियम से बहुत ज्यादा पूछा जाता है। जैसे कि अब इसमें हम बात करें शिक्षा में इसका प्रयोग क्या है, इनके सिद्धांत का शिक्षा में क्या प्रयोग है या बाल मनोविज्ञान में इसको हम किस तरीके से प्रयोग में ला सकते हैं। देखिए ये जानिए कि इसमें अभ्यास द्वारा सीखने पर बल दिया जाता है। इस सिद्धांत में क्या होता है कि अभ्यास के द्वारा सीखने पर बल दिया जाता है, क्योंकि कोई भी आप लोग ये कहावत सुनो कि करत करत अभ्यास से जड़मत होए सुजान, रसरी आवत जात से सिल पर पड़े निशान। इसका मतलब ये है कि जो व्यक्ति जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करता है, जितना अभ्यास करता है, उसका अधिगम क्या होता है, उतना स्थायी होता है। इसी तरीके से आप लोग को भी क्या करना चाहिए, अपनी जो पढ़ाई है उसको कंटिन्यू करते रहिए, खूब ढेर सारे प्रैक्टिस कीजिए, अभ्यास लगातार करते रहिए। तो यही चीज ये भी कहता है, ये सिद्धांत भी कहता है कि इसमें अभ्यास द्वारा सीखने पर बल दिया जाता है, और ये सिद्धांत क्या कहता है कि अभ्यास द्वारा व्यक्ति को किसी भी कार्य में निपुण बनाया जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहा जाता है मतलब कि आप किसी व्यक्ति को बहुत ढेर सारा अभ्यास करा के, प्रैक्टिस करा के किसी भी काम में क्या करा सकते हैं, निपुण करा सकते हैं। गणित तथा विज्ञान जैसे विषयों के लिए अधिक उपयोगी है। जी हाँ, गणित के लिए क्यों उपयोगी है, जैसे गणित विज्ञान की बात करें तो देखिए दोस्तों एक चीज याद रखिए, गणित विज्ञान में आप लोग जानते हैं जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, मैथ में आप जितना ज्यादा न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे या जितनी ज्यादा आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आपकी मैथ क्या होगी, उतनी स्ट्रांग होगी। उसी तरीके से साइंस क्या होता है, साइंस में भी आपके ढेर सारे प्रैक्टिकल्स होते हैं, डेरिवेशंस होते हैं, जिसको आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे आपका अधिगम क्या होता है, उतना स्थायी होता है। तो ये सिद्धांत भी इस पे कार्य करता है, ठीक है। चलिए, और इसमें क्या करें, त्रुटियों का निराकरण। देखिए एक जो आपका एनसीएफ 2005 है, एनसीएफ 2005 ये कहता है कि यदि कोई बालक त्रुटि करता है, यदि कोई बालक त्रुटि करता है तो इसका मतलब ये नहीं कह सकते कि वो बालक क्या है, बेकार है। त्रुटि करना एक मनुष्य का क्या है, मतलब उसको ये नहीं कह सकते कि त्रुटि कर रहा है तो इसका मतलब उसको कुछ नहीं आता, वो बेकार है। वो इसकी एक प्रारंभिक अवस्था है। यदि आप गलती नहीं करेंगे तो आप सीखेंगे कैसे? तो इसीलिए त्रुटियों का निराकरण, जैसे प्रयास और त्रुटि, जब आप प्रयास करोगे तो हो सकता है पहली बार में आपसे कुछ गलतियां होंगी, लेकिन आप उसी गलतियों से सीख कर क्या होगा, उसके आगे और अच्छी मेहनत करेंगे। तो ये चीजें होती हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आशा कर रहे हैं कि आपको ये सिद्धांत से जितने भी चीजें थी, छोटी जो छोटी छोटी जो बेसिक चीजें थी वो क्लियर हो गई होगी। अब हम बढ़ते अपने अगले मनोवैज्ञानिक की ओर। सो अगला मनोवैज्ञानिक आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट मनोवैज्ञानिक है, रूसी मनोवैज्ञानिक हैं। इनका नाम है इवान पेट्रोविक पावलोव। जी हाँ दोस्तों, ये आपके रूस के मनोवैज्ञानिक हैं। इन्होंने किस पर प्रयोग किया है आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, अनुकूलित अनुक्रिया। जी हाँ, अनुकूलित अनुक्रिया, प्राचीन अनुबंध या फिर नैमित्तिक अनुबंध। ये आप लोग अगर नैमित्तिक अनुबंध बात करेंगे स्किनर आएंगे। फिलहाल यहाँ पे जो प्राचीन अनुबंध है और संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत है, ये आपका इसका उपनाम है। जैसे क्लासिकल, ठीक है, क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत किसका है, तो यहाँ भी, भी आपका पावलोव का नाम आता है। मतलब कहने का मतलब ये है कि जो सिद्धांत होते हैं, आप मात्र एक सिद्धांत का नाम लेकर मत याद रखो, उसके जो उपनाम है या उसको और किस किस नाम से जाना जाता है। तो आजकल का जो पेपर बन रहा है ना दोस्तों, बहुत आसान नहीं बन रहा है। जो पेपर लेवल सेट किया जाता है उसमें यही ध्यान रखा जाता है कि आप लोग तो बहुत आसानी से जो सिद्धांत उसको आप लोग रट लिए हो, लेकिन सिद्धांत के जो उपनाम है उसको और किस नाम से जाना जाता है उससे क्वेश्चन पूछ लेता है। तो देखिए, जो अनुकूलित अनुक्रिया है, प्राचीन अनुबंध है, संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत है, तो इसके जनक आपके कौन है, पावलोव, रूस के मनोवैज्ञानिक हैं। अब इनकी विशेषताएं क्या है इसके बारे में जान लीजिए। देखिए, इस सिद्धांत से संबंध प्रतिवर्ष सहज विधि का जन्म हुआ। संबंध प्रतिवर्ष, प्रतिवर्त, सॉरी, संबंध प्रतिवर्त इस विधि का क्या हुआ है, जन्म हुआ है। तो यहाँ चीज आपको याद रखना है कि जो पावलोव का ये जो सिद्धांत है इस पर बल देता है कि जो कुछ भी इंसान क्या करता है, जैसे कि मैं आपको एक प्रैक्टिकल के थ्रू में बताता हूँ। पावलोव ने किस पर प्रयोग किया था, कुत्ते पर। क्यों किया था, कोई रीजन रहा होगा। देखिए क्या होता है कि जब पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था, उनका एकमात्र यही था कि अधिगम को वो किस तरीके से एक ऑब्जेक्ट में, यानी कि जो आपका उद्दीपक अनुक्रिया होता है उसके बीच में कैसे संबंध को स्थापित किया जाता है। जैसे कि एक कुत्ता था, उसके सामने भोजन प्रस्तुत किया जाता था, जब घंटी बजती थी उसके मुंह से लार निकलती थी। तो उसका मतलब उन्होंने एक यहां से ये निष्कर्ष निकाला कि घंटी का संबंध क्या है, यानी घंटी सुनते ही उस कुत्ते को आभास हो जाता है कि खाना आने वाला है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी क्या कह रहा है, संबद्ध प्रतिवर्त, यही सिद्धांत इस चीज को दर्शाता है। आशा कर रहे हैं क्लियर हो गया होगा। चलिए दूसरा पॉइंट देखिएगा, आदत निर्माण कृत्रिम उद्दीपक के द्वारा भी शास्त्रीय अनुबंध सिद्धांत संबंध प्रतिक्रिया धीरे धीरे आदत बन जाती है। कृत्रिम, कृत्रिम की मतलब ही, कृत्रिम मतलब क्या होता है, कृत्रिम मतलब होता है जो मनुष्य के द्वारा निर्मित हो। तो मनुष्य के द्वारा जो कुछ भी उद्योग हैं या जो कुछ भी प्रोजेक्ट्स होते हैं जो निर्मित किया जाता है, तो अगर आप वहाँ पे काम कर रहे हैं, मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आप किसी फैक्ट्री में गए काम करने, तो आपको क्या होता है कि पहली बार आप फर्स्ट टाइम भी किसी फैक्ट्री में गए और आपको कहा गया ये काम ऐसे ऐसे कर लो, लेकिन आपको लगा कि मैं नहीं कर पाऊंगा, मुझसे दिक्कत होगी, तो वो लेकिन आप एक दूसरे का देखते देखते क्या होता है, आप सीख जाते हो। तो वहां पे आप क्या होता है, माहिर हो जाते हो, मतलब देखते देखते सीख जाते हो।
तो यही होता है आपका, ये क्या कहलाता है? जी हाँ, कृत्रिम उद्दीपक। ये आपकी आदत निर्माण, आदत निर्माण क्या होती है? इस फैक्ट्री में बन गई, ठीक है, वहां पे आप काम करते करते आपकी आदत बन गई और आप उस काम में क्या हो गए, एक्सपर्ट हो गए, ठीक है। तो ये चीजें हैं। तो बस आपका ये सिद्धांत, इस स्टेटमेंट का कहने का मतलब यही है कि आप जिस काम को लगातार करते रहते हैं या फिर देखते रहते हैं वो आपकी आदत में बन जाता है और आप उसको अच्छे तरीके से कर लेते हैं। और ये सिद्धांत क्या कहता है इसके बारे में जान लेते हैं। भाषा का विकास, छोटे बालकों को वस्तुएं दिखाकर शब्दों का ज्ञान करवाना। जी हाँ बिल्कुल, यानी जो बालक है उनको छोटे छोटे शब्दों के साथ क्या है, हमको आ, कोई जैसे बालक है उसको हम क्या करते हैं, शेप दिखाते हैं। जैसे बोले कि बालक शेप कैसा होता है, वो तो उसको बस सुन लिया, लेकिन जब उसको फिगर दिखा देंगे, चित्र दिखा देंगे तो उसको पता चल जाएगा हाँ ये सेब है। तो किसी चीज को जब बाई फिगर समझाया जाता है तो बालक का जो अधिगम है वो और ज्यादा स्थायी हो जाता है। तो इसका यही निष्कर्ष है, ठीक है। चलिए, मनोवृत्तियों का निर्माण, मनोवृत्ति यानी मन की जो व्यथा है, मन के अंदर जो संवेग है, जो मन की अभिव्यक्ति है, उसका क्या होता है, विकास होता है। और बुरी आदतों का, बुरी आदतों को त्यागना, जी हाँ, ये भी इस सिद्धांत के अंतर्गत आता है। और सुलेख एवं अक्षर विन्यास जैसे विषयों के शिक्षण में यह अधिक उपयोगी होता है। तो ये दोस्तों आप लोग ये सारे पॉइंट्स आशा कर रहे हैं यहाँ तक आपका क्लियर हो चुका होगा। चलिए अंतर्दृष्टि की बात करते हैं। अंतर्दृष्टि द्वारा अधिगम, जो कि आपके एक क्या है, गेस्टाल्टवादी हैं। गेस्टाल्टवादी में आप लोग जानते हैं किसका नाम आता है, Kohler, Wertheimer and Koffka. Kohler, Wertheimer, Koffka, ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट मनोवैज्ञानिक हैं। इनसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। जैसे मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि पूर्ण से अंश की ओर, मैं इसमें से नहीं पूछ रहा हूं, मैं आपसे अपनी तरफ से क्वेश्चन पूछ रहा हूं, मैं इसका जवाब कमेंट में चाहूंगा कि किसने दिया था। जो पूर्ण से अंश की ओर ये जो शिक्षण सूत्र है ये किस सिद्धांत पे कार्य करता है, या किस मनोवैज्ञानिक ने इस सिद्धांत की निजात की थी, किसके जो उनकी अधिगम प्रक्रिया है उस पर कार्य करता है। तो आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए, तो अंतर्दृष्टि सूत्र के सिद्धांत कोहलर, वर्दिमर, कोफ्का किस पर प्रयोग किया था, वन मानुष पे, जिसका नाम रखा था चिंपैंजी, वो मतलब उसका क्या नाम रखा था, सुल्तान। चिंपैंजी नामक जो था वो वन मानुष था, उस पर उन्होंने प्रयोग किया था और उसका नाम रख दिया था सुल्तान। अब बात करते हैं इस सिद्धांत की क्या खासियत है। इस सिद्धांत की खासियत यह है कि इस सिद्धांत में स्वयं समस्या का हल प्राप्त करने के लिए प्रेरित करना, यानी कि हम बात करें जैसे कि इस सिद्धांत में आप लोग अगर पढ़े होगे, नहीं पढ़े हो तो मैं बता देता हूँ क्या हुआ था। देखिए, इसमें जो आपके गेस्टाल्टवादी थे, इन्होंने प्रयोग किया था एक चिंपैंजी पर। चिंपैंजी पर उसने क्या किया था, एक पिंजड़े में आ, मतलब कि कुछ लकड़ी रख दी थी या फिर डंडे रख दिए थे और वहां पे केले रख दिए थे और बाहर एक चिंपैंजी को वहां पे मतलब रख, उसको मतलब ऐसा एक क्रि, सीन क्रिएट किया गया था कि वो जो चिंपैंजी है वो डंडे को जोड़ जोड़ के क्या करे, उस केले को हासिल कर ले। तो यहाँ पे क्या किया था, यही सिद्धांत ये भी करता है स्वयं समस्या, यानी कि उसकी जो समस्या है उस समस्या को स्वयं चिंपैंजी अपने से हल करे। यानी कैसे, उसको भूख लगी, केला भी खाना है, लेकिन उसका हाथ पहुंच नहीं रहा है, तो उसके लिए क्या किया गया, उन्होंने एक ट्रिक बनाई कि ऐसा करते उसके पास दो तीन डंडे रख देते हैं छोटे छोटे, उसको जोड़ के हो सकता है वो ले लेगा और उसमें कामयाब भी हुआ। तो यही होता है दोस्तों, ये क्या कहता है, स्वयं समस्या के हल प्राप्त करने के लिए प्रेरित करना। दूसरा, छोटे बच्चों या छोटे बालकों के समक्ष वस्तु प्रस्तुत करने पर वे आवश्यक संबंधों का प्रत्यक्षीकरण शीघ्र कर लेते हैं। बहुत सिंपल सा वर्ड है, इसमें कुछ आपको समझने की जरूरत नहीं है। मतलब छोटा बच्चा है, उसके सामने कोई भी वस्तु आप प्रस्तुत कर देंगे, वो देखते ही वो क्या करेगा, अपने मन में उसके अंदर मतलब दिमाग में वो बैठा लेगा कि ये चित्र ऐसी ही होती है, ठीक है। उसका प्रत्यक्षीकरण, प्रत्यक्षीकरण मतलब होता है सचित्र सामने, मतलब एकदम क्लियरली फेस टू फेस, ठीक। सो ये है आपका सिद्धांत अंतर्दृष्टि का। अगले आते हैं क्रिया प्रसूत, वेरी इंपॉर्टेंट। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में आया है। इसे सक्रिय अनुबंधन के नाम से भी जानते हैं, नैमित्तिक अनुबंध, ठीक है। तो और हाँ, इस पर प्रयोग की बात करें तो प्रयोग दोस्तों स्किनर ने किस पर प्रयोग किया था? चूहे पर और कबूतर पर। चूहे पर और कबूतर पर स्किनर ने प्रयोग किया था। और इस सिद्धांत की खासियत क्या है, इससे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। किसी भी अच्छे कार्य के लिए, किसी भी अच्छे कार्य के लिए सकारात्मक पुनर्बलन देकर उसे प्रोत्साहित करना चाहिए एवं किसी भी गलत कार्य के लिए ऋणात्मक पुनर्बलन देकर उसको घटाना चाहिए। बहुत ही बहुत अच्छी बात कही गई है, मैं आपको इसको क्लियर करता हूँ। तो इसको पेन में ले लूं, ठीक है। ये पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट है। आपके सामने आपका दोस्त अगर गलत रास्ते पे जा रहा है तो क्या करेंगे आप? उसको समझाएंगे ना कि ये रास्ते यहाँ पे आपको नहीं जाना, ये रास्ता गलत है। तो आप उसको समझाएंगे आपको इस रास्ते पे जाना चाहिए, ठीक है। तो वही काम यहाँ भी, इस सिद्धांत में भी यही कार्य किया जाता है, यानी किसी भी अच्छे कार्य के लिए सकारात्मक पुनर्बलन दिया जाता है। जैसे कि अगर आप पढ़ने में बहुत अच्छे तो आपको पुनर्बलन, पुनर्बलन मतलब आपको प्रोत्साहित करना, बहुत अच्छा, very good, very nice, keep it up, आप और अच्छा कर सकते हैं। तो ये सभी क्या है, शाब्दिक पुनर्बलन। इसको शाब्दिक पुनर्बलन भी कहते हैं, यानी शब्दों के माध्यम से उसके अंदर क्या करना, मोटिवेशन पैदा करना। तो ये सारी चीजें होती है दोस्तों, ठीक है। और किसी भी गलत कार्य, यदि कोई बालक या कोई भी व्यक्ति गलत कार्य करता है तो उसको हमें ऋणात्मक पुनर्बलन, यानी कि उसको ये बताना चाहिए अगर आप ये कार्य करोगे तो आपका ये नुकसान हो सकता है। उसको मतलब सावधान करना, उसको चेताना कि अगर आप ऐसा कार्य करोगे, अगर मेरी बात नहीं मान रहे हो तो आपको ये सारे परिणाम भुगतने पड़ेंगे। तो इसे कहते हैं ऋणात्मक पुनर्बलन, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए तो आते हैं अगले पॉइंट पे, फटाफट से थोड़ा सा स्पीड और बढ़ाते हैं। जैसे कि प्रबलन का सिद्धांत, प्रबलन सिद्धांत मैंने कल ट्रिक भी बनाई थी, आप लोगों ने पढ़ा होगा। C L Hull, Clark L Hull इनका नाम है। और इनकी बात करें, देखो इनके सिद्धांत को और किस किस नाम से जाना जाता है, जैसे न्यूनतम आवश्यकता का सिद्धांत, क्या न्यूनतम आवश्यकता का सिद्धांत, विधिक सिद्धांत, ठीक है। इस नाम से भी अगर एग्जाम में पूछेगा तो आप लोग ध्यान रखिएगा, गलत मत कीजिएगा। अगला इन्होंने भी जो है चूहे पर प्रयोग किया था और इन सिद्धांत की खासियत यह है, व्यक्तिगत शिक्षा पर बल दिया गया है, व्यक्तिगत शिक्षा पर बल दिया गया है और शिक्षक को विषय वस्तु तथा अधिगम को दोहराने पर बल देना चाहिए ताकि बालक किसी आदत को बेहतर बनाया जा सके। यानी कि इसमें क्या कहा गया है कि शिक्षक को विषय वस्तु विषय वस्तु तथा अधिगम को दोहराने के लिए क्या करना चाहिए, प्रेरित करना चाहिए। और यहाँ पे ज्यादा आपको कुछ खास इसमें है नहीं। आ, अगला जो है पुनर्बलन के आप लोग जानते होंगे सिद्धांत के जन्मदाता कौन है, सी एल हल। और अगला जो है अधिगम का प्राकृतिक दशा सिद्धांत सूची, ये ये आपका प्रश्न टीटी में आया हुआ है, पूछा यह गया था। क्षेत्र सिद्धांत तो सब लोग पढ़े हैं, क्षेत्र सिद्धांत या तलरूप का सिद्धांत कौन है, कुर्ट लेविन। कुर्ट लेविन याद आया, कल मैंने सिद्धांत एक ट्रिक बनाई थी। देखो अधिगम का प्राकृतिक दशा सिद्धांत इस नाम से भी इसको जाना जाता है, इसलिए आप लोग इसको भी याद रखिएगा। और ये है आपके कुर्ट लेविन महोदय। अब इनके जो सिद्धांत है इसकी खासियत क्या है, देखो इनकी खासियत ये है कि इसमें इसमें व्यवहार पर जोर देते हुए अप्रेरणा का प्रयोग किया गया है। किस पर, व्यवहार पर। तो इसमें व्यवहार पर जोर देते हुए अप्रेरणा पर बल दिया गया है और शिक्षकों को छात्रों की योग्यता एवं शक्ति के अनुसार उपयुक्त मनोवैज्ञानिक वातावरण उपलब्ध करवाकर प्राप्त उद्देश्यों को प्रभावी ढंग से निर्देशित करना है या करना चाहिए। कहने का मतलब क्या है, शॉर्ट फॉर्म में समझो। एक बालक है या कोई व्यक्ति है, किसी के व्यवहार में आ, उसने जो कुछ भी सीखा या जो कुछ भी परिवर्तन आया या जो कुछ भी कमी आई, अच्छा हुआ या बुरा हुआ, उसका हमें आकलन करना होता है। आकलन करने के बाद हमें उसको पॉइंट्स वाइज तैयार करना है कि इसके व्यवहार में कितना परिवर्तन आया, ये कहाँ पे अच्छा आया है यानी पॉजिटिव आया, कहाँ पे निगेटिव आया है, दोनों पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए उसमें सुधार किया जाता है। ठीक है, सो अगले अगले पॉइंट पे आते हैं। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समीपता का सिद्धांत। समीपता का सिद्धांत कई बार एग्जाम में पूछा गया है, स्थानपन्न या प्रतिस्थापन। इस सिद्धांत को और किस नाम से जाना जाता है, स्थानपन्न या प्रतिस्थापन। ठीक है, इनके जो जनक हैं एडविन गुथरी। क्या नाम है इनका, एडविन गुथरी। अब इस सिद्धांत की कुछ विशेषताओं के बारे में बात करते हैं, जैसे कि शिक्षक को उत्तेजना एवं अनुक्रिया के मध्य अधिकतम साहचर्य स्थापित कर अधिगम की प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना। ये एक इनका एक छोटा सा, मतलब बहुत ज्यादा है नहीं, बस इतना आपको समझ लेना है कि शिक्षक की जो उत्तेजना है, अनुक्रिया के मध्य अधिकतम साहचर्य स्थापित कर अधिगम की प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाना। अगला बढ़ते हैं एडवर्ड टॉलमैन। इस इसमें क्या होता है, इस सिद्धांत को किस किस नाम से जाना जाता है, जैसे अव्यक्त सिद्धांत, अव्यक्त अधिगम, चिन्ह अधिगम, चिन्ह पूर्णकारवाद, संभावना सिद्धांत, ठीक है, प्रति अधिगम, अप्रकट अधिगम। तो ये सारे हैं आपके इसके उपनाम, इस इस नाम से भी जाना जाता है। इसके जनक कौन है? एडवर्ड टॉलमैन। इन्होंने किस पर प्रयोग किया था? इन्होंने भी चूहे प्रयोग किया था। और इनके सिद्धांत की प्रमुख विशेषता ये है कि अध्यापक द्वारा इनाम एवं दंड को उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयोग करना चाहिए, सीखना ज्ञानात्मक मानचित्र बनाना है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अन्वेषण। अन्वेषण क्या होता है? अन्वेषण जेरोम ब्रूनर, ब्रूनर का बहुत ज्यादा नाम आता है। ब्रूनर के बारे में जान लीजिए, इन्होंने इनके सिद्धांत की क्या विशेषता है। देखो, अध्यापक को बच्चों में अधिगम के प्रति रुझान पैदा करना चाहिए। अध्यापकों को बच्चों में अधिगम के प्रति रुझान पैदा करना चाहिए या उसको मोटिवेट करना चाहिए। ठीक, विषय वस्तु को प्रभावी क्रमबद्ध क्रमबद्धता के साथ प्रस्तुत करना चाहिए। जो विषय वस्तु है उसको प्रभावी और सीरियल वाइज या पॉइंट वाइज उसको क्या है व्यवस्थित करना चाहिए, उस तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए। चलिए अगला देखिए शाब्दिक अधिगम। शाब्दिक अधिगम का सिद्धांत प्राप्त अधिगम का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। इसके जनक है आशुबेल। इनके सिद्धांत की प्रमुख विशेषता ये है, विषय वस्तु को विद्यालयी परिस्थितियों में प्रस्तुत किया जाना चाहिए और यह महाविद्यालय स्तर के लिए उपयुक्त होता है। किस पूछा जाता है वह कौन सी सिद्धांत है, वह कौन सा अधिगम सिद्धांत है जो महाविद्यालय स्तर पे बहुत ज्यादा उपयोगी होता है, तो ये आपका है शाब्दिक अधिगम का सिद्धांत जो कि जनक है आशुबेल, इसको आप लोग को याद रखना है। अगला है अधिगम सोपानकी का। अधिगम सोपानकी का सिद्धांत बहुत ज्यादा पूछा जाता है। रॉबर्ट गेने इसके क्या है, जनक है। इस सिद्धांत की विशेषता क्या है? अधिगम प्रभाव संचयी होता है। अधिगम की क्षमताओं के आठ प्रतिमान हैं। आठ प्रतिमान बहुत ज्यादा पूछा जाता है। आठ प्रतिमान किस अधिगम सिद्धांत के अंतर्गत आता है? तो अधिगम सोपानकी जो कि रॉबर्ट गेने इसके जनक हैं, वो आठ प्रतिमान कौन कौन से हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रख लीजिएगा। देखिए आठ अधिगम, जो आठ अधिमान है, संकेत, उद्दीपक अनुक्रिया अधिगम, गत्यात्मक श्रृंखलन, शाब्दिक श्रृंखलन, अपवर्त विभेदन, संप्रत्यय अधिगम, अधिनियम अधिगम, समस्या समाधान, ठीक है। तो ये आपके आठ प्रतिमान है। और अधिगम का हर प्रकार उत्तरोत्तर सरलतम संकेत अधिगम से जटिल अधिगम समस्या समाधान तक सोपानवत जुड़ा होता है। सोपानवत यानी कि एकदम क्रम वाइज। चलिए आते हैं कुछ लास्ट पॉइंट आपके स्क्रीन पर आने वाला है, सामाजिक अधिगम। सामाजिक अधिगम बहुत ज्यादा पूछा गया है। सामाजिक अधिगम में आपके अल्बर्ट बंडूरा आते हैं और समाज से रिलेटेड जो भी ज्यादा पॉइंट बनते हैं उसमें आपके वाइगोत्स्की का भी नाम आता है। देखिए अल्बर्ट बंडूरा जो है, इनके सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? प्रेक्षणात्मक अधिगम। प्रेक्षणात्मक अधिगम भी पूछेगा तो अल्बर्ट बंडूरा का नाम आएगा, इसको आप लोग याद रखिएगा। और इस सिद्धांत की क्या क्या विशेषताएं इसके बारे में जान लीजिए। इस अधिगम में व्यक्ति सामाजिक व्यवहारों का प्रेक्षण करता है और उनकी तरह व्यवहार करने लगता है। जैसे उदाहरण, फैशन शो तथा विज्ञापनों को देखकर अनुकरण करना। यानी कि जो सामाजिक अधिगम का एक सीधे सीधे मतलब यही है कि सामाजिक अधिगम हम समाज में जो कुछ भी हो रहा है उसको देखकर फॉलो करना स्टार्ट करते हैं। जैसे कि एक एग्जाम्पल, आपका कोई दोस्त है बहुत अच्छा जैसे मान लीजिए बहुत एग्जाम में बहुत अच्छा नंबर लेके आता है या हमेशा टॉप करता है, पढ़ने में बहुत अच्छा है, तो आप क्या करते हो, उसका अनुकरण करते हो कि यार ऐसा हम भी करते हैं, हम भी पढ़ाई करते हैं, हम भी मेहनत करेंगे, हम भी अगली बार टॉप करेंगे। तो यही होता है सामाजिक अधिगम में, जो कुछ भी समाज में हो रहा है उसी के आधार पे आप उसको फॉलो करने का प्रयास करते हैं। चलिए, सो बस क्लियर हो गया, आज का ये लास्ट पॉइंट था। तो यहाँ तक था आज का वीडियो और आशा कर रहे हैं आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और जितनी अधिक आपकी लाइक आएगी मुझे लगेगा कि मेरा पढ़ाना सफल हुआ, आपको हमारी जो बातें हैं समझ में आई है, समझ में आई है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं आपको कैसा लगा है ये वीडियो। और जो लोग फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि हमारी जो भी क्लास आए वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच जाए। तो ठीक है, फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। डिस्क्रिप्शन में, में आपको टेलीग्राम की लिंक भी मिल जाएगी, जो कुछ भी आप डिटेल लेना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। बाकी के लिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।